नमस्कार साथियों, ऑनलाइन क्लासेस में मैं मनोज कोठारी आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। आज हम बात करेंगे राजस्थान की कला और संस्कृति के बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक राजस्थान के प्रमुख दुर्ग। अब देखिए, जब हम दुर्ग पढ़ते हैं हम क्या करते हैं, सीधे ही दुर्ग पढ़ने लग जाते हैं, लेकिन दुर्गों से संबंधित कुछ आधारभूत शब्दावली, दुर्गों से संबंधित जो पारिभाषिक शब्दावली है उसके बारे में, दुर्गों के प्रकार के बारे में, और उसके बाद दुर्गों पर अगर हम आए तो टॉपिक थोड़ा सा आसान हो जाता है। सबसे पहले मैं बात करूंगा दुर्गों से संबंधित महत्वपूर्ण पारिभाषिक शब्दावली की। यहाँ मैंने कुछ शब्द लिखे हैं। सबसे पहले मैंने शब्द लिखा है साका। जब भी मैं कोई दुर्ग, किसी दुर्ग के बारे में बताऊंगा, उस दुर्ग के अंदर साका शब्द आएगा तो साके का मतलब क्या हुआ। देखिए, अगर किसी दुर्ग के भीतर दो घटनाएं हो जाए, केसरिया और जौहर, इसका मतलब होता है कि एक पूर्ण साका माना जाता है। अब ये दोनों घटनाएं कब होती है और कौन करते हैं? केसरिया किया जाता है पुरुषों के द्वारा और जौहर किया जाता है महिलाओं के द्वारा। दोनों घटनाएं कब होगी? दुर्ग के ऊपर शत्रु सेना ने आक्रमण किया, दुर्ग के भीतर जितने भी योद्धा है वो ये देख लेते हैं कि शत्रु सेना से दुर्ग की रक्षा करना मुश्किल है। उनके पास दो ही रास्ते बचते हैं, या तो दुर्ग से कायरता के साथ पलायन कर जाए या वीरता के साथ लड़कर मरे। इसमें योद्धा वीरता के साथ लड़कर मरने के जिस रास्ते का चयन करते हैं उसमें वीरता का प्रतीक माने जाते हैं केसरिया वस्त्र, वो धारण कर लेते हैं और शत्रु सेना पर भूखे शेर की भांति टूट पड़ते हैं। उन्हें पता है हमें मरना है, लेकिन शत्रु सेना को साथ लेकर मरेंगे। और दुर्ग के भीतर जितनी भी महिलाएं हैं वो अपने सतीत्व की रक्षा के लिए आग में कूदकर या जल में कूदकर जो आत्महत्याएं करती है उन्हें जौहर कहा जाता है। दोनों ही घटनाएं हो गई, इसका मतलब पूर्ण साका, क्योंकि राजस्थान की में दुर्गों के इतिहास में अर्धसाके के प्रमाण भी मिलते हैं। जैसलमेर सोनारगढ़ के किले से, वहां पर तीसरा अर्धसाका हुआ, वहां केवल केसरिया हुआ, जौहर नहीं। अब घटना क्या है, 1550 की घटना है। कंधार का भागा हुआ शासक अमीर अली सोनार के किले के ऊपर आक्रमण करता है। उस समय भाटी शासक होते हैं लूणकरण। योद्धाओं के द्वारा केसरिया कर लिया जाता है। इसमें केवल लूणकरण भाटी और उनके कुछ साथी युद्ध में वीर गति को प्राप्त होते हैं, बाकी के भाटी योद्धा युद्ध जीत जाते हैं। अब जब योद्धा युद्ध जीत गए तो अंदर महिलाएं जोर क्यों करेगी, इसलिए यहाँ पर केवल केसरिया हुआ, जोर नहीं हुआ। राजस्थान में दुर्गों के इतिहास में अर्धसाकी के प्रमाण केवल और केवल सोनारगढ़ दुर्ग से हैं। इसके अलावा मैंने कुछ शब्द और लिखे हैं। साबाद। अब देखिए साबाद क्या होता है, मोटे चमड़े से निर्मित एक छावनी नुमा मार्ग, जहां से शत्रु सेना दुर्ग के निकट पहुंचती और फिर दुर्ग पर आक्रमण करती। अब देखिए साबाद का निर्माण क्यों किया जाता है, पहले बात को समझना।
राजस्थान के अधिकांश दुर्ग सुरक्षा के लिहाज से बनाए गए, ऊंची पहाड़ियों पर बनाए गए गिरि दुर्ग है। अब शत्रु सेना मान लो दुर्ग के ऊपर आक्रमण कर रही है, खुले वातावरण से दुर्ग के निकट पहुंचने का प्रयास करती तो योद्धा उनको क्षति पहुंचा सकते थे। उस क्षति से बचने के लिए एक कृत्रिम मार्ग का सहारा लिया जाता, मोटे चमड़े से निर्मित छावनी नुमा मार्ग, जहां से गुजरते हुए दुर्ग के निकट पहुंचती शत्रु सेना और फिर उस दुर्ग के ऊपर आक्रमण करती। शाहबाद का सर्वप्रथम उल्लेख अबुल फजल के ग्रंथ आईने अकबरी में मिलता है और कवि कविराज श्यामलदास अपने ग्रंथ वीर विनोद में इसे पेंचदार छत्ता कहते हैं। अब पाशिप क्या है? तो पाशिप रेत, ईंट, कंकर, पत्थर आदि से निर्मित एक चबूतरा जो दुर्ग की प्राचीर पर हमला करने के उद्देश्य से बनाई जाती थी। अब देखिए यहाँ पर भी वही बात, राजस्थान के अधिकांश दुर्ग गिरि दुर्ग है, उनके समानांतर कोई न कोई आधार तैयार किया जाता ताकि दुर्ग पर सही और सटीक आक्रमण हो सके, इसके लिए पाशिप बनाई जाती। अगले मैंने कुछ शब्द लिखे हैं, गरगज, अरादा, मंजनिक और डेकुली। ये क्या है? तो दुर्ग के भीतर स्थित पत्थर वर्षा करने वाले यंत्रों के नाम है। दुर्ग में स्थित पत्थर वर्षा करने वाले यंत्रों के नाम है गरगज, अरादा, डेकुली और मंजनिक। देखिए प्राचीन समय में इतने अत्याधुनिक शस्त्र नहीं थे, परंपरागत शस्त्रों से ही युद्ध किए जाते थे। जब आप रणथंभौर दुर्ग पढ़ेंगे वहां पर ये सारे पत्थर वर्षा करने वाले यंत्र, इनके नामों का आप उल्लेख पढ़ेंगे, क्योंकि उलुग खां और नुसरत खां आते हैं तो नुसरत खां पत्थर वर्षा यंत्र में मारा जाता है। वो पत्थरों की वर्षा किन यंत्रों से की जाती है, ये उन यंत्रों के नाम है, गरगज, अरादा, मंजनिक और ढेकुली। फिर मैंने लिखा है मगरबी। मगरबी ज्वलनशील पदार्थ फेंकने वाला एक यंत्र होता था, उसे कहते थे मगरबी। फिर है मुदफर, चतुर्दिक यानी कि चारों ही दिशाओं से मार करने में सक्षम या चारों ही दिशाओं से आक्रमण करने में सक्षम जो यंत्र था उसको मुदफर कहते थे। अब ये यंत्र कहाँ स्थित था? राजस्थान के किस दुर्ग में था? गागरोन के किले में। और इसीलिए इस यंत्र का उल्लेख शिवदास गार्डन अपने पुस्तक अचलदास खींचीरी वचनिका में करते हैं। फिर मैंने शब्द लिखा है बुर्ज। बुर्ज क्या होता है? दुर्ग के अंदर ऊंचा उठा हुआ भाग जहां पर बैठने के लिए स्थान होता है उसे बुर्ज कहा जाता है। फिर गजनाल, नरनाल और शुतुरनाल, ये तीन शब्द और है, दोबारा रिपीट कर रहा हूं, गजनाल, नरनाल और शुतुरनाल, ये छोटी बड़ी तोपों को खींचकर ले जाने वाले यंत्रों के नाम है। और इन्हीं यंत्रों के नाम पर तोपों के नाम रखने की एक परंपरा थी, तोपों के नाम रख दिया करते थे। अब कुछ नीति शास्त्रों ने दुर्गों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण कोटेशन कहे हैं, उन कोटेशनों की हम चर्चा करेंगे।
मनुस्मृति क्या कहती है कि दुर्ग में अवस्थित एक धनुर्धर सौ धनुर्धरों को तथा सौ धनुर्धर एक सहस्र धनुर्धरों को मार गिरा सकते हैं। मनुस्मृति में इस बात का उल्लेख मिलता है कि दुर्ग के भीतर अगर कोई एक धनुर्धारी है जिसने धनुष बाण ले रखे तो बाहर के सौ धनुर्धारियों को मार सकता है, और दुर्ग के भीतर अगर सौ धनुर्धारी है तो बाहर के एक सहस्र यानी कि एक हजार धनुर्धारियों को मार गिरा सकते हैं। नीति वाक्य अमृत में दुर्गों के संबंध में यह लिखा हुआ है कि दुर्ग में गुप्त सुरंग होनी चाहिए जिससे गुप्त रूप से निकला जा सके, अन्यथा वह बंदी गृह सा हो जाएगा। अब देखिए, योद्धा तो युद्ध करके वीरगति को प्राप्त हो सक रहे हैं, लेकिन मान लो दुर्ग के भीतर वृद्ध हैं, बच्चे हैं, महिलाएं हैं, उनको गुप्त रास्ते से निकालने के लिए नीति वाक्य अमृत में इस बात का उल्लेख है कि दुर्ग में गुप्त सुरंग होनी चाहिए जिससे गुप्त रूप से निकला जा सके, अन्यथा वह बंदी गृह सा हो जाएगा। याज्ञवल्क्य लिखते हैं कि दुर्ग की स्थिति से राजा की सुरक्षा एवं प्रजा व कोष की रक्षा होती है। याज्ञवल्क्य ने लिखा, दोबारा रिपीट कर रहा हूं, कि दुर्ग की स्थिति से राजा की सुरक्षा एवं प्रजा व कोष की रक्षा होती है। विष्णु धर्मोत्तर में लिखा गया दुर्गों के संदर्भ में कि दुर्ग में पर्याप्त आयुध, अन्न, औषध, धन, हाथी, घोड़े, भारवाही पशु, ब्राह्मण, शिल्पकार, भूसा, जल एवं अस्त्र शस्त्र आदि होने चाहिए। ये तो हो गई बात आपके दुर्गों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पारिभाषिक शब्दावली की और दुर्गों से संबंधित जो महत्वपूर्ण कोटेशन नीतिकारों ने कहे हैं उनके संदर्भ में हमने चर्चा की। अब बात करेंगे दुर्गों के प्रकारों की। दुर्गों के प्रकार पर मैंने बात की, दुर्गों के प्रकारों का उल्लेख किन किन ग्रंथों में मिलता है और उनमें दुर्गों के कितने प्रकार बताए गए। मैंने यहाँ लिखा है शुक्र नीति और मानसोल्लास में दुर्गों के नौ प्रकार बताए गए, नरपति जयचर्या में दुर्गों के आठ प्रकार बताए गए, मनुस्मृति और विष्णु धर्मसूत्र में दुर्गों के छह प्रकार बताए गए और कौटिल्य के ग्रंथ अर्थशास्त्र में दुर्गों के चार प्रकार बताए गए। लेकिन हम आचार्य शुक्र ने अपने ग्रंथ शुक्र नीति में जो दुर्गों के नौ प्रकार बताए हैं उन्हीं प्रकारों को हम समझेंगे और लिखेंगे, क्योंकि देखिए बाकी के जो ग्रंथ मैंने यहाँ लिखे हैं उनमें भी दुर्गों के प्रकारों का उल्लेख है, लेकिन आचार्य शुक्र ने जो नौ प्रकार बताए हैं उन्हीं को घुमा फिरा कर लिखा। जैसे मैं अर्थशास्त्र की बात करूं तो आचार्य शुक्र जिसे गिरी दुर्ग लिखते हैं उसे अर्थशास्त्र में कौटिल्य पार्वत्य दुर्ग लिख लेते हैं। जहां पर शुक्र नीति के अंदर जल दुर्ग का उल्लेख मिलता है, कौटिल्य अपने ग्रंथ अर्थशास्त्र में उसको औदक दुर्ग लिखते हैं। बात वही है, जल का पर्यायवाची है। तो कुल मिलाकर आचार्य शुक्र ने अपने ग्रंथ शुक्र नीति में जो दुर्गों के नौ प्रकार बताए हैं वही प्रामाणिक प्रकार माने जाते हैं और शुक्र नीति के अनुसार ही हम दुर्गों के प्रकार देखेंगे।
शुक्र नीति के अनुसार दुर्गों के नौ प्रकार मैंने यहाँ लिखे हैं। सबसे पहले बात करूंगा गिरी दुर्ग की। अब देखिए गिरी का अर्थ क्या होता है? पहाड़ या पहाड़ी, यानी कि ऐसा दुर्ग जो किसी न किसी पहाड़ी के ऊपर बना हुआ हो वो गिरी दुर्ग की श्रेणी में रखा जाएगा। अब देखिए राजा महाराजाओं ने दुर्गों का निर्माण सुरक्षा के लिहाज से करवाया, तो राजस्थान में अधिकांश दुर्ग गिरी दुर्ग है। हम उदयपुर संभाग की बात करें, उदयपुर के अंदर सज्जनगढ़ का किला बांस दर्रा पहाड़ी के ऊपर, चित्तौड़गढ़ का किला मेसा पठार के ऊपर, फिर कुंभलगढ़ दुर्ग कविराज श्यामलदास वीर विनोद में इस बात का उल्लेख करते हैं कि कुंभलगढ़ का किला समुद्र तल से लगभग तीन हजार पाँच सौ अड़सठ फीट की ऊंचाई पर अरावली पर्वतमाला की एक चोटी पर स्थित है, यानी कि ये भी गिरी दुर्ग हुआ। मारवाड़ संभाग की बात करूं, जोधपुर में मेहरानगढ़ चिड़ियाटूक पहाड़ी के ऊपर, फिर सोनारगढ़, हालांकि ये दानवन दुर्ग है लेकिन फिर भी पहाड़ी के ऊपर बना हुआ है त्रिकुट पहाड़ी पर, फिर सिवाना का किला हल्देश्वर पहाड़ी के ऊपर, जालोर का किला सुवर्णगिरी पहाड़ी के ऊपर और पाली के अंदर सोजत दुर्ग नानी शिरडी पहाड़ी के ऊपर। या हम कोई भी एक उदाहरण लिख सकते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने लिख दिया मेहरानगढ़ दुर्ग जोधपुर या सोजत दुर्ग पाली, ये गिरी दुर्ग के उदाहरण है। फिर जल दुर्ग, नदियों के संगम पर स्थित दुर्ग, उसे जल दुर्ग कहा जाता है। जल दुर्ग का राजस्थान में श्रेष्ठ उदाहरण अगर हम बात करें, गागरोन का किला झालावाड़ के अंदर आहू और काली सिंध नदियों के संगम पर स्थित है। फिर तीसरा है वन दुर्ग, जंगल में स्थित दुर्ग, उसे कहा जाता है वन दुर्ग। इसमें भी अच्छे उदाहरण की अगर मैं बात करूं, कांकवाड़ी दुर्ग अलवर के अंदर। अब देखिए जितनी भी गाइड बुकें हैं वहां पर इस दुर्ग का नाम कांकणवाड़ी लिखा हुआ है, लेकिन राजस्थान के प्रमुख दुर्ग डॉक्टर राघवेंद्र सिंह मनोहर किताब कंसल्ट कीजिएगा, हिंदी ग्रंथ अकादमी की किताब है, इसमें इस दुर्ग का नाम कांकवाड़ी लिखा हुआ है और दुर्गों के इतिहास में सबसे प्रामाणिक पुस्तक मानी जाती है। हम यहाँ कांकवाड़ी ही पढ़ेंगे और कांकवाड़ी ही लिखेंगे। वन दुर्ग में कांकवाड़ी दुर्ग यानी कि जंगल में स्थित दुर्ग, उसे वन दुर्ग कहा जाता है। धानवन दुर्ग मरुस्थल से घिरा हुआ दुर्ग जिसके चारों तरफ रेत ही रेत हो, इसमें भी बढ़िया उदाहरण की बात करें सोनारगढ़ जैसलमेर का किला धानवन दुर्ग का अच्छा उदाहरण है। फिर एरण दुर्ग, अब देखिए एरण शब्द ही बड़ा क्लिष्ट है लिखने में बोलने में, यानी कि ऐसा दुर्ग जहां पहुंचने का मार्ग विकट हो, कंटीली झाड़ियों और पत्थरों से युक्त मार्ग वाला दुर्ग। इसमें उदाहरण की बात करें रणथंभौर दुर्ग सवाई माधोपुर, एरण दुर्ग का अच्छा उदाहरण माना जाता है। फिर अगले दो प्रकार मैंने लिखे हैं, उसमें केवल एक ही वर्ण का अंतर है, पारी ख और पारी ध।
पारिख का मतलब आप समझिएगा खाई, मतलब ऐसा दुर्ग जिसके चारों तरफ गहरी खाई हो, वो तो पारिख दुर्ग का उदाहरण। इसमें अगर हम बात करें लोहागढ़ भरतपुर का किला, उसके चारों तरफ गहरी खाई है और उसमें सुजान गंगा नहर के द्वारा पानी की आपूर्ति की जाती है। फिर पारिध, पारिध का मतलब परिधि, ऐसा दुर्ग जिसके चारों तरफ सुदृढ़ परकोटा हो, मजबूत दीवार हो। इसमें बहुत सारे उदाहरण हम ले सकते हैं। यहाँ मैं लिख रहा हूँ, जैसे मान लीजिए चित्तौड़गढ़ दुर्ग, तो चित्तौड़गढ़ दुर्ग पारिध दुर्ग की कोटि में हम रख सकते हैं। अगले दो प्रकार में लिखे सैन्य दुर्ग और सहाय दुर्ग। अब देखिए सैन्य दुर्ग से अभिप्राय ऐसा दुर्ग जिसमें सदा चतुरंगी सेना विद्यमान रही हो या जिसमें सदा सेना विद्यमान रही हो। चतुरंगी का मतलब जिसमें पैदल सैनिक भी हो, रथ सवार भी हो, घुड़सवार भी हो और गज सवार भी हो, चारों ही प्रकार की सेनाएं जिस दुर्ग के भीतर रही हो। अब देखिए यहाँ पर हम पर्टिकुलर कोई एक उदाहरण नहीं दे सकते हैं। क्यों? क्योंकि राजा महाराजाओं ने दुर्गों का निर्माण सुरक्षा के लिहाज से करवाया, तो लगभग लगभग सभी दुर्गों में सेना रही है। लेकिन सवाल का नजरिया यहाँ ये रह सकता है कि शुक्र नीति में दुर्गों के नौ प्रकार बताए गए। इसमें आचार्य शुक्र ने सर्वश्रेष्ठ दुर्ग किसे माना, तो सैन्य दुर्ग को उन्होंने सर्वश्रेष्ठ दुर्ग बताया। फिर अंतिम है सहाय दुर्ग, ऐसा दुर्ग जिसमें राजा महाराजा और उनके निकट संबंधी एक साथ रहते हों। अब देखिए यहाँ पे पर्टिकुलर हम कोई एक उदाहरण नहीं देंगे, क्यों? क्योंकि राजा महाराजाओं ने दुर्गों का निर्माण सुरक्षा के लिहाज से करवाया, बात समझ में आती है, लेकिन रहवासी दृष्टि से भी दुर्गों का निर्माण करवाया गया। राजा महाराजा और उनके निकट संबंधी दुर्गों में रहे हैं, इसलिए यहाँ भी हम पर्टिकुलर कोई एक उदाहरण नहीं देंगे। ये हो गए आचार्य शुक्र के ग्रंथ शुक्र नीति के अनुसार दुर्गों के प्रकार। अब मैं बात करूंगा राजस्थान के प्रमुख दुर्गों की। मारवाड़ संभाग से प्रारंभ करवा कर रहा हूं। जोधपुर संभाग, जिला जोधपुर, दुर्ग लेंगे हम। जोधपुर संभाग के दुर्गों की मैं बात करूंगा। सबसे पहले जिला जोधपुर, दुर्ग लिखा मैंने मेहरानगढ़, मयूरध्वजगढ़ और गढ़ चिंतामणि। देखिए जोधपुर के अंदर जो राजवंश रहा, राठौड़ राजवंश। राठौड़ शासकों के बारे में एक बात कही जाती है कि कमदज आया कनौज सू, मरुधर रे सिरमौड़, डूंगर ऊपर डेरा करे न ठोड़ ठोड़ राठौड़। राठौड़ों के मूल पुरुष राव सिहा कनौज के माने जाते हैं। तो राठौड़ मूल रूप से कनौज से आए और कहाँ बस गए? मारवाड़ के अंदर। और उन्होंने अपने स्थान कहाँ बनाए? डूंगर का मतलब पहाड़ियों के ऊपर। वहां स्थान स्थान पर कौन बस गए? राठौड़ बस गए। इसलिए इनके बारे में कहा जाता है कि कमदज आया कनौज सू, मरुधर रे सिरमौड़, डूंगर ऊपर डेरा करें न ठोड़ ठोड़ राठौड़। और इसीलिए इस दुर्ग के बारे में भी कहा जाता है कि सब ही गढ़ा शिरोमणि अति ही ऊंचो जान, अनड़ पहाड़ा ऊपरे जबरो गढ़ जोधान। सब ही गढ़ा शिरोमणि अति ही ऊंचो जान, अनड़ पहाड़ा ऊपरे जबरो गढ़ जोधान। अब देखिए इस दुर्ग का निर्माण चौदह सौ उनसाठ में राव जोधा, चिड़िया टूंक पहाड़ी के ऊपर इस दुर्ग का निर्माण करवाते हैं। यहाँ मैंने एक लाइन लिखी है कि चौदह में राव जोधा द्वारा चिड़िया टूंक पहाड़ी के ऊपर इस दुर्ग का निर्माण करवाया जाता है। दुर्ग की नींव करणी माता द्वारा अपने हाथों से रखी जाती है। इसका एक नाम मैंने और लिखा, मयूरध्वजगढ़। क्यों कहते हैं? क्योंकि इस दुर्ग का आकार मोर के समान होने के कारण इसे मयूरध्वजगढ़ भी कहा जाता है। फिर मैंने लिखा गढ़ चिंतामणि। कुंडली के आधार पर दुर्ग का नाम गढ़ चिंतामणि था। जैसे कोई इंसान पैदा होता है उसकी कुंडली बनती है, दुर्गों के निर्माण से पूर्व उनकी भी कुंडलियां बनाई जाती थी और इस दुर्ग की कुंडली के आधार पर इसका नाम गढ़ चिंतामणि था। और जब ये दुर्ग बना तो इसका आकार मेहर, मेहर का मतलब विशाल, विशाल आकार का होने के कारण ये क्या कहलाया? मेहरानगढ़ कहलाया। गौरीशंकर हीराचंद ओझा की जोधपुर राज्य के इतिहास के अनुसार, गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने पुस्तकें लिखी है, उसमें एक पुस्तक का नाम है जोधपुर राज्य का इतिहास। इस पुस्तक के अनुसार इस दुर्ग की नींव में राजिया भांबी नामक व्यक्ति की बलि दी गई थी। राजिया भांबी नामक व्यक्ति की इस दुर्ग में बलि दी गई। उन्होंने तत्कालीन समय में जो एक लोक विश्वास प्रबल था उसका उल्लेख किया। तत्कालीन समय में जो एक लोक विश्वास प्रबल था उसका उन्होंने उल्लेख उल्लेख किया कि इस दुर्ग की नींव में राजिया भांबी नामक व्यक्ति की बलि क्यों दी गई। तत्कालीन समय में लोक विश्वास था कि अगर किसी दुर्ग की नींव में किसी जीवित व्यक्ति की बलि दे दी जाए तो वो उसके वंशजों के हाथ से कभी नहीं निकलता। इस लोक विश्वास के आधार पर इस दुर्ग की नींव में राजिया भांबी नामक व्यक्ति की बलि दी गई थी। अब बात करेंगे दुर्ग के प्रवेश द्वारों की। देखिए इस दुर्ग में अलग अलग दिशाओं से प्रवेश के लिए अलग अलग द्वार बने हुए हैं, कंटिन्यूटी में नहीं है। मैं एरो एरो करके लिखूंगा, बात को समझने का प्रयास कीजिएगा। जयपोल, देखिए जयपोल, इसका निर्माण 1808 में मानसिंह जी प्रथम द्वारा करवाया जाता है। 1808 में मानसिंह जी प्रथम जयपोल का निर्माण करवाते हैं, परंतु इसमें लगे लोहे के दरवाजे, पाली के अंदर एक ठिकाना है निमाज, वहां के ठाकुर साहब अमर सिंह जी उदावत अहमदाबाद से लूट कर लाते हैं। हुआ क्या, इतिहास में एक युद्ध हुआ जोधपुर के शासक अभय सिंह जी और गुजरात के मुगल सूबेदार सर बुलंद खां के बीच, और इस युद्ध का उल्लेख किया करणीदान ने अपनी पुस्तक सूरज प्रकाश के अंदर। तो जोधपुर महाराज अभय सिंह जी की तरफ से उनके सामंत जागीरदार भी उनके साथ युद्ध करने के लिए गए। उनमें से निमाज ठिकाने के जागीरदार अमर सिंह जी उदावत भी उनके साथ गए अहमदाबाद, और वहां से लोहे के दरवाजे लूट कर लाए और इस जयपोल के अंदर उन्होंने उन लोहे लोहे के दरवाजों को लगवा दिया। फिर अगला दरवाजा फतेह पोल। फतेह पोल का निर्माण अजीत सिंह जी करवाते हैं जोधपुर से मुगल खालसा समाप्त होने की खुशी में। खालसा कहा जाता है राज्य भूमि को, तो मुगलों का आधिपत्य समाप्त हुआ, इस खुशी में अजीत सिंह जी इस दुर्ग के भीतर फतेह पोल का निर्माण करवाते हैं। फिर है लोहा पोल। लोहा पोल का निर्माण कार्य 1548 में राव मालदेव द्वारा प्रारंभ करवाया जाता है, जिसे विजय सिंह जी पूरा करवाते हैं। लोहा पोल का निर्माण कार्य 1548 में राव मालदेव प्रारंभ करवाते हैं और इसे पूरा विजय सिंह जी द्वारा करवाया जाता है। इसके अलावा और भी दरवाजे हैं, ध्रुव पोल, सूरज पोल, इमरत पोल और भैरव पोल। ध्रुव पोल, सूरज पोल, इमरत पोल और भैरव पोल। अब मैं बात करूंगा दुर्ग के दर्शनीय स्थलों की। तो दुर्ग के दर्शनीय स्थल चार म। चार म का मतलब महल, मंदिर, मस्जिद और मजार। महल, मंदिर, मस्जिद और मजार। यहाँ पर मैंने चार म लिखे हैं। ये चार म का मतलब हो गया दुर्ग के दर्शनीय स्थलों में महल भी आएंगे, मंदिर भी आएंगे, मस्जिद और मजार। अब देखिए महल कौन कौन से? मोती महल। मोती महल का निर्माण मेहरानगढ़ दुर्ग में सुर सिंह जी द्वारा करवाया जाता है। फिर अगला महल फूल महल। फूल महल का निर्माण जोधपुर महाराज अभय सिंह जी करवाते हैं और इसी समय एक बड़ी दुखद घटना हुई इस महल के निर्माण के दौरान। चूना पकाने के लिए लकड़ियों की आवश्यकता महसूस हुई तो अभय सिंह जी ने कहा पेड़ों को काटो। तब 1730 में अमृता देवी के नेतृत्व में खेजड़ली जोधपुर के अंदर वृक्षों को बचाने के लिए तीन सौ तिरसठ विष्णुई संप्रदाय के स्त्रियों और पुरुषों ने पेड़ों को बचाने के लिए अपनी जान दी और उन्हीं की स्मृति में प्रतिवर्ष खेजड़ली जोधपुर के अंदर विश्व का एकमात्र वृक्ष संरक्षण मेला या शहीद मेला भी आयोजित होता है, भाद्रपद शुक्ला दशमी, जिसको हम तेजा दशमी के नाम से जानते हैं। साथ ही राजस्थान के एक नाटककार हुए अशोक राही, उन्होंने पूरे इस खंडाना से प्रेरित होकर, खंडाना कहा जाता है राजस्थानी शब्दावली में वृक्षों को बचाने के लिए जो आत्मोत्सर्ग किया जाता है, इस खंडाने से प्रेरित होकर उन्होंने एक नाटक लिखा खेजड़ी की बेटी। फूल महल अभय सिंह जी ने बनवाया। फिर है फतेह महल। फतेह महल और फतेह पोल एक ही शासक ने बनवाए, अजीत सिंह जी। फिर एक चौकी बनी हुई है श्रृंगार चौकी, इसका अपभ्रंश रूप काम में लिया जाता है, श्रृंगार चौकी कहते हैं। जोधपुर के राठौड़ शासकों का राज्याभिषेक स्थल, इसका निर्माण तख्त सिंह जी ने करवाया। देखिए जोधपुर के राठौड़ राजाओं का राज्याभिषेक मेहरानगढ़ दुर्ग में स्थित श्रृंगार चौकी के यहाँ होता था, जबकि बीकानेर के राठौड़ शासकों का राज्याभिषेक जूनागढ़ दुर्ग के भीतर एक महल बना हुआ है अनूप महल, वहां पर होता था।
फिर तख्त निवास महल। अब देखिए तख्त निवास महल ये जोधपुर के राठौड़ शासकों का शाही शयनागार था। फिर अगला महल चोखला या चोखेलाव महल। चोखला या चोखेलाव महल मारवाड़ शैली के भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। जब हम चित्रकला शैलियाँ पढ़ते हैं वहाँ इसका उल्लेख आता है कि इस महल के भीतर मालदेव के शासनकाल में मार्शल टाइप के चित्र बनाए गए, जिनका उद्देश्य पौराणिक आख्यानों यानी कि रामायण, महाभारत आदि को आधार बनाकर चित्रण करना था। जैसे भगवान राम द्वारा रावण का वध करते हुए भावपूर्ण चित्रण इस महल की दीवारों पर हुआ। तो चोखला या चोखेलाव महल मारवाड़ शैली के भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। ये तो बात हो गई महलों की। अब अगली बात करता हूं मैं मंदिरों की। मंदिर कौन से, यहाँ पर मैं लिख लेता हूं आनंद गणजी मंदिर और मुरली मनोहर मंदिर। इन दोनों मंदिरों का निर्माण जोधपुर महाराज अभय सिंह जी द्वारा करवाया जाता है। जोधपुर के राठौड़ों की कुलदेवी नागणेची माता का मंदिर वो भी इसी दुर्ग में है। और सबसे ऊपर ही ऊपर यानी कि शीर्ष भाग पर मंदिर बना हुआ है चामुंडा माता का मंदिर। अब देखिए इस मंदिर का निर्माण किसने करवाया, तो राव जोधा इस मंदिर का निर्माण करवाते हैं। परंतु अठारह सौ सत्तावन में दुर्ग के बारूद खाने पर बिजली गिरने से मंदिर में क्षति हुई। उस क्षति को तत्कालीन जोधपुर महाराज तख्त सिंह जी पूरा करवाते हैं। इस मंदिर के साथ भी एक दुखद घटना जुड़ी हुई है। 30 सितंबर 2008 की नवरात्रा में इस मंदिर में भगदड़ हुई और उसकी जांच के लिए जस्टिस जसराज चोपड़ा आयोग गठित किया गया। अब बात करें मस्जिद की। देखिए इतिहास में युद्ध हुआ जेतारण या सुमेलगिरी का युद्ध, और ये युद्ध हुआ शेरशाह सूरी और मालदेव के बीच। युद्ध को जीतने के बाद शेरशाह सूरी ने कहा था कि बोलियो सूरी राज यूं गिरी घाट गमसाण, मुट्ठी खातर बाजरी खो दे तो हिंदवान, कि मुट्ठी पर बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता। यानी कि उस युद्ध को उसने बहुत मुश्किलों से जीता। तो युद्ध को मुश्किलों से जीतने के बाद उसने इस दुर्ग के भीतर एक मस्जिद का निर्माण करवाया। शेरशाह सूरी द्वारा निर्मित मस्जिद वो इस दुर्ग के भीतर है। फिर एक मज़ार बनी हुई है, भूरे खां की मज़ार, भूरे खां की मज़ार। एक लाइब्रेरी है, मान सिंह पुस्तक प्रकाश लाइब्रेरी। फिर कुछ छतरियां बनी हुई है। छतरियां कौन सी? कीरत सिंह सोड़ा की छतरी, अब ये कीरत सिंह सोढ़ा कौन थे? देखिए, इतिहास में युद्ध हुआ 1807 में गिंगोली का युद्ध। जयपुर और जोधपुर की सेनाओं के बीच मेवाड़ के महाराणा भीम सिंह जी की पुत्री कृष्णा कुमारी को लेकर विवाद हुआ और उसमें मान सिंह जी की तरफ से जोधपुर की सेना में लड़ते हुए कीरत सिंह सोढ़ा युद्ध में वीरगति को प्राप्त हुआ। उनकी एक स्मारक छतरी इस दुर्ग के भीतर बनी हुई है। फिर धन्ना भीमा, धन्ना भीमा मामा भांजा, इनकी भी छतरी इस दुर्ग के भीतर है। ये धन्ना भीमा कौन थे? पाली के एक जागीरदार थे मुकुंद सिंह जी, इनके विश्वस्त सेना नायक थे। एक आंतरिक विग्रह में मुकुंद सिंह जी का निधन हो जाता है, उनके साथ इनका भी निधन हो जाता है। इनकी दस खंभों की छतरी का निर्माण अजीत सिंह जी द्वारा करवाया जाता है। ये लोहापोल के पास बनी हुई है और इस पर आज भी कुछ पंक्तियां लिखी हुई है कि महलज रुणी मुकनरी आजूणी अधरात, बलि रुवाणी भीवड़ा पातल री प्रभात। ये दो छतरियां इस दुर्ग के भीतर है। फिर पेयजल स्रोत की अगर हम बात करें तो पेयजल स्रोत के रूप में दो तालाब बने हुए हैं, रानीसर और पदमसर। अब देखिए, रानीसर तालाब का निर्माण किसने करवाया? राव जोधा की एक हाड़ी रानी थी जसमा हाड़ी, उसके द्वारा इस रानीसर तालाब का निर्माण करवाया जाता है। जबकि पदमसर तालाब का निर्माण राव गांगा की रानी पद्मावती द्वारा करवाया जाता है। फिर इस दुर्ग में कुछ इतिहास प्रसिद्ध तोपें रखी हुई है। कुछ तोपें बहुत लंबी दूरी तक मार करने में सक्षम थी, जिनमें तीन तोपें नाम लिख लेता हूं मैं यहाँ पर, गजनी खां। अब देखिए, गजनी खां तोप 1607 में गज सिंह जी प्रथम जालोर अभियान से लेकर आए। राजस्थान में दो दुर्ग ऐसे हैं जिनमें तोप डालने के कारखाने, एक जयगढ़ का किला जयपुर के अंदर, दूसरा जालोर दुर्ग। तो जालोर से 1607 में गज सिंह जी प्रथम एक तोप लेकर आए गजनी खां। फिर शंभू बाण, शंभू बाण तोप जोधपुर महाराज अभय सिंह जी, गुजरात के मुगल सूबेदार सरबुलंद खां को पराजित करके यह तोप जोधपुर लेकर आए। फिर तोप किलकिला, किलकिला तोप को अजीत सिंह जी अहमदाबाद से चौदह सौ रुपये में क्रय करते हैं विजयराज भंडारी के माध्यम से। पुनः दोबारा रिपीट कर लेता हूं, किलकिला तोप अजीत सिंह जी द्वारा क्रय की जाती है अहमदाबाद से विजयराज भंडारी के माध्यम से चौदह सौ रुपये में। इसके अलावा कुछ प्रसिद्ध तोपें और हैं।
नुसरत, गुब्बार, गजक, नागपली, मीरक चंग, मीरबख्श, रहस्यकला, बिच्छू बाण, दुर्धाणिद, बगसवान, मगवा एवं व्याधि, ये सारी तोपें मेहरानगढ़ दुर्ग में। इस दुर्ग से संबंधित कुछ विशेष बिंदुओं की बात करें, जंगल बुक के लेखक और ब्रिटिश उपन्यासकार रूडियार्ड किपलिंग इस दुर्ग के निर्माण को देवताओं, परियों और फरिश्तों की करामात बताते हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति जॉन एफ केनेडी की पत्नी जैकलिन केनेडी इस दुर्ग को देखती है और इसे विश्व के आठवें आश्चर्य की संज्ञा देती है। दुर्ग की तलहटी में राजस्थान का ताजमहल जसवंत थड़ा बना हुआ है। थड़ा राजस्थानी शब्दावली में मृत्यु स्थल पर बने हुए स्मारकों को कहा जाता है। नाम है जसवंत थड़ा, मतलब किसकी स्मृति में? जसवंत सिंह द्वितीय की स्मृति में। इसका निर्माण करवाया 1906 में सरदार सिंह जी ने। ये हो गई बात आपके मेहरानगढ़ दुर्ग की।